पिछले एक हफ्ते में देश में काफी हलचल देखी गई है। इस हलचल के पीछे की वजह से हम सभी वाकिफ हैं। ये हलचल किसी और वजह से नहीं बल्कि Supreme COurt द्वारा लिए इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़े मामले में फैसले लेने के कारण हुआ है। Supreme COurt ने जब से इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया था, तभी से इसको लेकर पॉलिटिकल गलियारों में एक खामोशी देखी गई थी। मानो Supreme COurt ने जबरदस्त प्रहार किया है सभी पॉलिटिकल पार्टीज की फंडिंग पर। वहीं जब Supreme COurt ने एसबीआई बैंक के ऊपर कड़ा रुख अपनाया, तभी से एसबीआई के एक्शन में बदलाव देखने को मिला। Supreme COurt की फटकार के असर ये हुआ कि 12 मार्च को देर शाम साढ़े पाँच बजे के करीब एसबीआई ने बॉन्ड से जुड़े डॉक्यूमेंट्स ईसीआई को सौंप दिए, पर 14 मार्च को शाम साढ़े सात बजे के अराउंड ईसीआई ने अपनी वेबसाइट पर इस डेटा का खुलासा किया तो सभी के पैर के नीचे से जमीन खिसक चुकी थी, क्योंकि एसबीआई ने जो डेटा दिया उसमें किसी सीरियल नंबर की बात मेंशन नहीं थी जो बॉन्ड परचेज करने के दौरान खुद से जनरेट होती है। वहीं इस बीच ईसीआई ने Supreme COurt का भी रुख कर दिया है ताकि वो Supreme COurt के इलेक्टोरल बॉन्ड केस से जुड़े मामले में ऑर्डर को मॉडिफाई कर सके। जहां एक तरफ ये सब मुद्दा चल ही रहा है, वहीं आने वाले लोकसभा चुनाव के मद्देनजर भी कुछ कम बवाल नहीं खड़ा हो रहा। इलेक्शन कमीशन ऑफ India में जब से इलेक्शन कमिश्नर अरुण गोयल ने इस्तीफा दिया है, उसी वक्त से अटकलें लगाई जा रही थी कि इस बार की लोकसभा इलेक्शन में काफी ड्रामा देखने को मिलेगा। इसी बीच PM MOdi हेडेड बेंच द्वारा ये फैसला लिया जा चुका है कि किसे ईसी बनाया जाए। अभी ये पॉलिटिकल एरेना से बवाल खत्म भी नहीं हुआ था कि इसी बीच महाराष्ट्र के पॉलिटिकल ग्राउंड में अजीब सी हलचल देखने को मिली है। इस हलचल ने भी काफी सुर्खियां बटोरी है। दरअसल चाचा भतीजे के विवाद एक बार फिर से Supreme COurt के दरवाजे पर दस्तक दे चुके हैं। ये चाचा भतीजा की जोड़ी कोई और नहीं बल्कि चाचा शरद पवार और भतीजे अजीत पवार की है। महाराष्ट्र पॉलिटिक्स ने एक बार जबरदस्त बवाल को महसूस किया है। गुरुवार को Supreme COurt की बेंच, जिसमें जस्टिस सूर्यकांत और के वी विश्वनाथन शामिल थे, के सामने अजीत पवार और शरद पवार से जुड़ा मुद्दा आया। हालांकि ये बात जानकर आपको हैरानी भी होगी कि इस बार Supreme COurt की बेंच ने अजीत पवार फैक्शन को जमकर फटकारा है। फटकारते हुए Supreme COurt ने कई स्ट्रिक्ट वार्निंग भी दी है अजीत पवार फैक्शन को। आपको बता दें कि इस बार इस मामले को Supreme COurt में शरद पवार की ओर से सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी लिए अपीयर हुए। वहीं अजीत पवार की ओर से सीनियर एडवोकेट मनिंद्र सिंह अपीयर हुए थे। शरद पवार की ओर से सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी ने हियरिंग को ओपन करते हुए Supreme COurt बेंच से एक ऐसी बात कही जिससे खुद Supreme COurt की बेंच हैरान हो गई। दरअसल अभिषेक मनु सिंघवी ने Supreme COurt बेंच से कहा कि अजीत पवार फैक्शन अभी भी अपने इलेक्शन कैंपेन और पोस्टर में शरद पवार की इमेज यूज कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। अजीत पवार फैक्शन, जो कि ऑफिशियली रियल एनसीपी डिक्लेयर की गई थी इलेक्शन कमीशन द्वारा, ने शरद पवार का इमेज अपने पॉलिटिकल कैंपेन में काफी यूज किया है और हर जगह उनके पोस्टर्स देखे भी गए हैं। अभिषेक मनु सिंघवी ने Supreme COurt बेंच के सामने एक ऐसा खुलासा किया जिसने Supreme COurt की बेंच के साथ सभी को चौंका दिया। सिंघवी ने कहा कि छगन भुजबल ने ये जानबूझकर अजीत पवार फैक्शन को सलाह दी है कि वो शरद पवार की पिक्चर को पोस्टर और बैनर में इलेक्शन कैंपेन के दौरान यूज करे ताकि रूरल वोटर्स इस बात से डाइवर्ट हो जाए। हालांकि जब Supreme COurt को इस बात का पता चला तो वे बेहद नाराज दिखे और लताड़ते हुए अजीत पवार के काउंसिल को कहा कि आप इस तरह की हरकत भला कैसे कर सकते हैं। Justice Suryakant stated, why are you using his photographs? If you are so confident then use your photographs. हालांकि अजीत पवार फैक्शन को डिफेंड करते हुए सीनियर एडवोकेट मनिंदर सिंह ने Supreme COurt बेंच के सामने अपनी सफाई पेश करते हुए कहा कि ऐसा पार्टी ने बिल्कुल करने की गुस्ताखी नहीं की है, बल्कि ये काम तो पार्टी के कुछ स्ट्रीम मेंबर्स द्वारा किया गया है। इसके आगे उन्होंने अपनी बात रखते हुए कहा कि ये उनके लिए पॉसिबल नहीं कि वो अपने मेंबर्स को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर पोस्ट करने से रोके। जैसे ही ये बात Supreme COurt के सामने उनके मुंह से निकली, वैसे ही तमतमाई बेंच ने फटकारते हुए उनसे कहा कि ये तो डिसिप्लिन को मेंटेन करने का काम है जो कि पार्टी के अंडर फॉल करता है और पार्टी ऐसे बहाने नहीं दे सकती। Justice Suryakant stated, then who is responsible? You give an undertaking that you will stop all members of your faction from using his photo. Now that you are two separate entities, go only with your own identity. You have chosen to separate. Now stick to this. It is for you to control your workers. हालांकि अजीत पवार की काउंसिल ने खूब सफाई देने की कोशिश की, पर उनकी एक ना सुनी Supreme COurt बेंच ने and stated, we want a very categorical and unconditional undertaking from you that you will not use his name, photos, etc. There can be no overlap. बात यही नहीं खत्म हुई। सिंघवी ने आगे Supreme COurt बेंच को बताया कि अजीत पवार फैक्शन ने शरद पवार फैक्शन के सिंबल क्लॉक को भी यूज करना शुरू कर दिया है, जबकि इस बात से रिलेटेड मैटर पर अभी Supreme COurt का जजमेंट नहीं आया है कि ये ऑफिशियली किसे अलॉट होनी चाहिए। आपको बता दें कि इलेक्शन कमीशन ने पिछले ऑर्डर में ये डिक्लेयर कर दिया था कि अजीत पवार फैक्शन ही रियल एनसीपी है। इसके साथ ही उन्हें clock symbol as party symbol use करने को भी परमिट कर दिया गया था। पर इसी बात को चैलेंज करते हुए शरद फैक्शन ने Supreme COurt का रुख कर दिया और ये मामला अभी Supreme COurt में पेंडिंग है और फैसले का इंतजार कर रहा। इसी बात पर जोर देते हुए सिंघवी ने Supreme COurt बेंच से रिक्वेस्ट किया कि वे अजीत फैक्शन को कोई और सिंबल यूज करने को बोले, क्योंकि वो क्लॉक सिंबल शरद पवार की एनसीपी की पहचान है and stated, I have a new symbol, let them use any symbol other than the clock. The clock is inextricably linked with Sharad Pawar's identity. वहीं Supreme COurt बेंच ने सिंघवी की बात को वैलिड करार देते हुए अजीत पवार फैक्शन को सलाह दी कि आप क्लॉक सिंबल की जगह दूसरा कोई सिंबल यूज करना शुरू कर दे, क्योंकि अगर आगे चलकर Supreme COurt ने आपके अगेंस्ट फैसला दिया तो आपको ही मुसीबतें आ सकती है। Tomorrow suppose we set aside this order and let's say we do this in the middle of the election, what will happen? आपको बता दूं कि पिछले महीने Supreme COurt ने शरद पवार के पिटिशन पर एक्शन लेते हुए उन्हें पार्टी नेम के तौर पर nationalist Congress party Sharad Chandra Pawar use करने की परमिशन ग्रांट की थी। वहीं ईसीआई ने राज्यसभा इलेक्शन होने तक फरवरी 27 तक उन्हें ये पार्टी नेम यूज करने को परमिट किया था। वहीं इस बार Supreme COurt बेंच ने सलाह देते हुए अजीत पवार के फैक्शन की ओर से मौजूद काउंसिल को कहा कि आप दूसरे सिंबल को यूज करने की कोशिश करें, इसी में आपकी भलाई है and stated, Therefore today It's a suggestion from our side. Why doesn't the Ajit Pawar faction also choose another symbol so that you can conduct your business peacefully and without stress? You can continue to use that symbol during elections. We are only saying please explore this idea. Suppose you have a symbol of your choice. He has already gotten a symbol. We are only saying please explore this idea. Ajit Pawar के काउंसिल ने इसे अफेक्ट के अंडर फाइल करने की बात से अग्री किया और साथ ही दूसरे सिंबल पर शिफ्ट करने की ओर भी एफिडेविट फाइल करने की बात सामने कही। इसके बाद Supreme COURT की बेंच ने इस मामले में नेक्स्ट हियरिंग 19 मार्च मंगलवार को रखा है और अब देखने वाली बात होगी कि इस Supreme COURT फटकार का क्या असर देखने को मिलता है। इसी के साथ आपको बता दें कि Supreme Court has recently started questioning the Election Commission's practice of allocating free symbols to unrecognized political entities on a first come first served basis. The bench led by Chief Justice DY Chandrachud, along with Justices J.B. Pardiwala and Manoj Mishra, has summoned a response from the Election Commission regarding this matter. तो ये था हमारा आज का टेक ऑन एनसीपी वन। आपकी इस बारे में क्या राय है? Do let us know in our comment section. Till then keep following Law Chakra for more such legal updates.